मॉर्निंग बच्चों। एक्सरसाइज सात दशमलव तीन का question नंबर पांचवा है। ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है जिसमें A B is equal to A C. आपके पास ए बी सी एक समद्विबाहु त्रिभुज है, इसमें आपके पास A B is equal to A C question में गिवन है। A P perpendicular B C खींचकर दर्शाना है, तो आपके पास A P perpendicular on B C है, तो इसलिए आपके पास एंगल ए पी बी और एंगल ए पी सी क्या होंगे आपके पास, ये नाइन्टी डिग्री के होंगे। ठीक है, तो इसलिए दोनों क्या हो जाएंगी, समकोण त्रिभुज हो जाएंगी। तो समकोण त्रिभुज में फिर क्या करना है, आपने आर एच एस सर्वांग समता नियम का प्रयोग करके आपने प्रयोग करना है। फिर क्या कहते हैं, बाई सी पी सी टी आपके पास एंगल बी बराबर क्या आ जाएगा, एंगल सी आ जाएगा। ठीक है, तो आज सबसे पहले आपने क्या लिखना है, यहाँ पे दर्शाना है आपने एंगल बी बराबर एंगल सी। ठीक है, अब इसका हल, क्योंकि A P perpendicular on B C, ठीक है, ये क्वेश्चन में क्या है आपके पास दिया है, इसलिए angle A P B is equal to angle A P C बराबर क्या आ जाएगा आपके पास, नब्बे डिग्री। ठीक है, क्या आ गया आपके पास ये, ये दोनों एंगल क्या हो गए, नब्बे डिग्री। इसका मतलब क्या हुआ, जो आपके पास त्रिभुज ए पी बी और त्रिभुज ए पी सी एक समकोण त्रिभुज है, एक समकोण त्रिभुज है। ठीक है, समकोण त्रिभुज जो है, तो अब क्या करना है, ये दोनों ट्रायंगल ले लेंगे हम, ट्रायंगल ए पी बी और ट्रायंगल ए पी सी में क्या क्या बराबर है आपके पास, एक तो A B is equal to A C given है, A B is equal to A C, ये क्वेश्चन में क्या आपके पास दिया है। अब देखिए अभी यहाँ पे क्योंकि समकोण त्रिभुज है तो यहाँ पे नब्बे डिग्री का कोण बना है, तो ये इसका कर्ण हो गया। यहाँ पे इस ट्रायंगल में यहाँ पे नब्बे डिग्री का कोण बना पी पॉइंट पे, तो आपके पास ए सी क्या हो गया, कर्ण हो गया। ठीक है, जिस शीर्ष पर आपका नब्बे डिग्री का कोण बनता है उसकी समभुजा आपकी कर्ण कहलाती है। ठीक है, और A P is equal to P A आपके पास क्या होगी, ये उभयनिष्ठ भुजा होगी, उभयनिष्ठ भुजा होगी। ठीक है, तो आर एच एस सर्वांग समता नियम में आपको क्या दिखाना है, एक उस समकोण त्रिभुज में एक कर्ण को बराबर बताना है और उसके अलावा कोई एक भुजा आपने क्या करनी है, बराबर दिखानी है। तो हमने दिखा दिया A B equal to A C, ये दोनों त्रिभुजों का क्या है, कर्ण है, और उसके अलावा हमने ये उभयनिष्ठ भुजा दिखा दी। इसलिए जो ट्रायंगल ए पी बी है आपके पास, ट्रायंगल ए पी बी आपके पास सर्वांगसम है ट्रायंगल ए पी सी के। किस नियम के द्वारा, आर एच एस सर्वांग समता नियम के द्वारा, सर्वांग समता नियम द्वारा। जब हमने इन दोनों ट्रायंगल्स को हमने क्या कर दिया, सर्वांगसम प्रूव कर दिया, तो आपके पास ये एंगल और ये एंगल किसके द्वारा आ जाएगा, बाय सीपीसीटी आ जाएगा। तो यहाँ से आ जाएगा angle A B P is equal to angle A C P, ठीक है, बाय सीपीसीटी, बाय सीपीसीटी, ठीक है। तो इसको क्या लिख सकते हैं, एंगल बी बराबर एंगल सी। भाई आप इसको ए बी पी कह दीजिए, ए बी सी कह दीजिए, एंगल उतना ही रहेगा, ठीक है। या आप इसको ए सी पी कह दीजिए या एंगल ए सी बी कह दीजिए, एंगल का जो मान है आपके पास जो माप है वो उतने का उतना ही रहेगा। तो इसलिए angle B is equal to angle C, जो आपको क्या करना था, प्रूव करना था। Thank you.